बाबू मुंह भी न देखे दुल्हा के, ये बात रोते हुए पुतुल देवी ने कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता अजीत शर्मा से कही। पुतुल देवी कश्मीर में आतंकवादियों द्वारा मारे गए वीरंजन पासवान की पत्नी है। वीरंजन के शव का कश्मीर में दाह संस्कार कर दिया गया, परिजनों को उनका चेहरा तक नहीं दिखाया गया, जिसके बाद कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा उनके परिजनों से मिलने पहुंचे। अजीत शर्मा ने वीरंजन पासवान के परिवार के लोगों को ढांढस बंधाया, साथ ही मुआवजा दिलवाने का आश्वासन दिया। वहीं तीन दिन बाद प्रखंड विकास पदाधिकारी तरुण केसरी उनके घर पहुंचे और तत्काल मुआवजे के तौर पर बीस हजार रुपये देने की बात कही। वहीं विधायक अजीत शर्मा ने कहा कि आतंकवादियों का सफाया करने की बात करने वाली केंद्र सरकार आतंकवाद को रोकने में असफल है। साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा दिए गए बयान पर आश्चर्य जताते हुए कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश जी को पता नहीं कि श्रीनगर में भागलपुर के आदमी की हत्या हुई है, इससे ज्यादा आश्चर्य की बात क्या होगी।
एक आदमी की हत्या हो गई कश्मीर में सर, आतंकवादियों की गोली से।
कश्मीर में सर एक वीरेंद्र पासवान है सर भागलपुर के जो
वीरंजन पासवान उनका नाम।
आज की कोई घटना है।
कल परसों की घटना सर कश्मीर में आतंकी हमले में सर एक
परसों की परसों की है सर, परसों की है, लाल बाजार में गोली चली थी।
नहीं हम देखते हैं पता करवा
गैर कांग्रेस गैर कश्मीरियों को वहां मारा।
हम लोग।
पूर्ण है। एक बिहारी की हत्या होती है आतंकवाद के मार्फत और मुख्यमंत्री बोलते हैं कि हमको पता नहीं है, जबकि वहां से शव यहां आना चाहिए था। आप भी केंद्र सरकार में भी, एनडीए की सरकार और बिहार में भी है, क्यों नहीं वहां से सूचना आपको दी गई? एक बिहारी मरता है और आप कह रहे हैं कि हम पता लगाएंगे। मैं अभी अभी वहां बादे गांव से उनके परिवार से मिल के आ रहा हूं। विजेंद्र पासवान जी का आतंकवादी ने गोली मारकर हत्या कर दी और इसलिए हत्या कर दी कि वहां पर जम्मू कश्मीर में मैं किसी बाहरी को काम नहीं करने दूंगा।
भागलपुर के कोतवाली थाना क्षेत्र के Patal Babu road hotel Ashoka grand के बगल वाली गली स्थित कपड़ा व्यवसायी शंभू टिबड़ेवाल के घर में 24 अगस्त को हुए डकैती कांड के मास्टरमाइंड सनोज यादव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मधुसूदनपुर इलाके के करेला गांव निवासी सनोज का आपराधिक इतिहास रहा है। गिरफ्तारी के बाद सनोज की निशानदेही पर पुलिस ने कई जगहों पर छापेमारी की। पुलिसिया पूछताछ में भी उसने लूट कांड को लेकर कई राज उगले। वहीं लूटे गए जेवरात को लेकर देर शाम नाथनगर इलाके में पुलिस ने श्री लक्ष्मी नारायण ज्वेलर्स में छापेमारी की और लूटे गए बड़ी मात्रा में जेवरात के साथ दुकान मालिक सुरेंद्र कुमार सोनी को हिरासत में ले लिया। सिटी एसपी स्वर्ण प्रभात ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि डकैती मामले को लेकर सीनियर एसपी निताशा गुड़िया ने मामले को गंभीरता से लेते हुए कांड के उद्भेदन और संलिप्त अपराधियों की गिरफ्तारी एवं लूटे गए सामान की बरामदगी को लेकर विशेष टीम का गठन किया था। पुलिस ने वैज्ञानिक और तकनीकी अनुसंधान के आधार पर इस कांड में शामिल चार अपराधियों को पहले ही गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था और मास्टरमाइंड सनोज यादव की गिरफ्तारी के बाद लूटे गए जेवरात की खरीदारी करने वाले सोनार को गिरफ्तार कर उसके पास से भारी मात्रा में जेवरात बरामद कर पूरी लूट कांड का उद्भेदन करते हुए अपराधियों को जेल के सलाखों के पीछे भेज दिया गया है।
लंबे इंतजार के बाद भागलपुर समेत देश के 35 जिलों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएसए ऑक्सीजन प्लांट समर्पित किया। भागलपुर के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 2000 एमपीएल की क्षमता का पीसीए ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन किया गया। ऋषिकेश से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल माध्यम से ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन कर लोगों को संबोधित किया। मायागंज अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर असीम दास ने कहा कि मायागंज अस्पताल में आज से पीसीए ऑक्सीजन प्लांट शुरू हुआ है। दुर्गा पूजा के बाद दूसरे प्लांट की भी शुरुआत हो जाएगी। इसके बाद मायागंज अस्पताल में ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं रहेगी। मायागंज अस्पताल में ऑक्सीजन बाहर से लाना पड़ता था, अब यहाँ ही प्रोड्यूस और स्टोर होगा। बता दें, कोरोना काल में अस्पताल में ऑक्सीजन को लेकर हाहाकार मच गया था। ऑक्सीजन उपलब्ध रहने के बावजूद पाइपलाइन में ऑक्सीजन का कम फ्लो होता था। इस दौरान प्लांट लगाने की घोषणा की गई थी। आईटीआई परीक्षा रद्द किए जाने से नाराज छात्रों ने भागलपुर के मनाली चौक के समीप मुख्य सड़क पर निजी संस्थान मैक्सवेल कंप्यूटर सेंटर के बाहर जमकर हंगामा मचाया। इस दौरान घूरन पीर बाबा चौक से तिलका मांझी चौक तक आवागमन बाधित रहा। आवागमन कर रहे छात्रों ने तिलका मांझी की ओर से आ रही प्रमंडलीय आयुक्त प्रेम सिंह मीना की गाड़ी को भी कुछ देर के लिए रोक कर रखा। अंगरक्षकों के समझाने के बाद गाड़ी को जाने दिया गया। बता दें, निजी संस्थान मैक्सवेल कंप्यूटर सेंटर में आईटीआई की ऑनलाइन परीक्षा होनी थी। इसके लिए परीक्षार्थियों को सेंटर पर बुलाया गया था, लेकिन नेटवर्क बाधित होने के कारण छात्र परीक्षा नहीं दे पाए, जिसके बाद सैकड़ों परीक्षार्थी सड़क पर उतर आए और जमकर हंगामा किया। पिछले साल कोरोना ने हर तबके के लोगों की कमर तोड़ दी थी। लोगों की आय घट गई तो बाजार भी डाउन हो गया था। पिछला दुर्गा पूजा फीका रहा, पर इस बार दुर्गा पूजा पर व्यवसायियों में उत्साह है और वे इस दुर्गा पूजा में पिछले दुर्गा पूजा के भी कसर निकालने के मूड में है। इसलिए शहर में नए नए प्रतिष्ठान भी खुल रहे हैं। इसी क्रम में देश के टॉप ब्रांड में शामिल ब्रांड मान्यवर का एक एक्सक्लूसिव शोरूम की शुरुआत भागलपुर में की गई। शहर के जाने माने कपड़ा व्यवसायी किशोर घोष के नए शोरूम मान्यवर का उद्घाटन भागलपुर के कचहरी चौक के नजदीक किया गया। उद्घाटन किशोर घोष की मां, उप महापौर राजेश वर्मा, पूर्व उप महापौर प्रीति शेखर एवं किशोर घोष ने संयुक्त रूप से फीता काट कर किया। इस नए शोरूम के अंदर प्रवेश करते ही भव्यता और सुकून का एहसास देती है। आप यहाँ से पूजा के मौके के साथ ही आने वाले लगन की खास शॉपिंग भी कर सकते हैं। यहाँ विशेष तौर पर शेरवानी की पूरी रेंज उपलब्ध है।
इसका स्थान वन टू टेन में कोई भी नहीं है और भागलपुर को एक ऐसा चाहिए था कि जहाँ पे एक आज एक लाख का कोई परचेजिंग करने आता तो उसको एक अलग से फील होना चाहिए कि, कि एक हम शेरवानी पच्चीस हज़ार का ले रहे हैं तो वो एक अलग सा फील होना चाहिए। इसलिए हम लोगों ने प्रयास किया है कि भागलपुर शहर को एक अच्छा ही चीज़ दें। जब भी हम खोलते हैं तो कुछ एक अलग देने का कोशिश करते हैं।
सबसे अच्छा और सबसे सस्ता कपड़ा लेना हो तो भागलपुर में कपड़े का सबसे बड़ा मॉल नागरमल खुल चुका है। पूजा का सीजन चल रहा है और लोग कोरोना काल से निकलकर खरीदारी करने बाजार की ओर रुख कर रहे हैं। खासकर दुर्गा पूजा में लोग पहले कपड़े खरीद लेना चाहते हैं। तो भागलपुर के लोगों के लिए खुशखबरी है कि पटना, रांची, जमशेदपुर जैसे बड़े शहर के बाद अब भागलपुर में कपड़े का सबसे बड़ा मॉल नागरमल का उद्घाटन हो चुका है। मॉल के ऑनर ने बताया कि हमारे मॉल की सबसे बड़ी खासियत है वाजिब कीमत, जो एक बार दूर गांव से भी पैसे खर्च करके यहां आए तो लोगों को लगे कि कम पैसे में उन्हें अच्छी क्वालिटी का कपड़ा मिल गया है। साथ ही कपड़ों की पूरी रेंज उपलब्ध है। यहां आने के बाद आपको कपड़े के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं होगी।
हम लोगों की दुकान की सबसे पहली प्राथमिकता होती है बहुत रीजनेबल रेट। हम लोग ये चाहते हैं कि हमारा, मेरे दुकान का कपड़ा जो है बाज़ार से सबसे अच्छा होगा और सबसे सस्ता होगा। हम हम लोग इस पर विश्वास रखते हैं। कस्टमर आए, उनको ये महसूस हो कि मैं वहाँ गया, चल कर आया, कितना रुपया खर्चा करके भी दूर से भी आया, तो वो अपने आप को अच्छा पाएँ और सबसे बेहतर पाए। मेरा ये प्रयास है। फिर भी मेरी एक, एक कोशिश रहेगी, अगर कोई कमी है तो मैं उसको अच्छे से सुधार कर पाऊँ।
वहीं महापौर राजेश वर्मा ने मॉल के शुभारंभ पर खुशी जताई और ऑनर को बधाई दी।
और हम धन्यवाद करते हैं हृदय से हमारे बड़े भाई उमेश भैया का, आलोक भैया का, जो आरा, पटना और अलग टाटा अलग अलग जगहों पर जो है अपने प्रतिष्ठान को बड़े स्तर पर खोलकर एक ही छत के नीचे कपड़े के मामले में लोगों को कहीं और भटकना नहीं पड़े, ये प्रयास इनका हमेशा रहा है।
तिनटंगा दियारा पंचायत के ज्ञानीदास टोला में फिर भीषण कटाव शुरू हो गया है। बुधवार को महादलित टोला के शिक्षक मनोहर हरिजन, यमुना दास, ओम प्रकाश मंडल, गंगा दास, मुकेश दास, गनेरी महतो, मनोज महतो, मनोहर महतो, राजकुमार ठाकुर के घर गंगा में समा गए। वहीं चुल्हाई हरिजन, जानू हरिजन, मुकेश मंडल, अशोक मंडल, मणिकांत मंडल, चंद्रदेव हरिजन, पीलो हरिजन, मन्नू हरिजन, किशनदेव हरिजन के घर कटाव के मुहाने पर हैं। कटाव की रफ्तार देख ग्रामीणों की नींद उड़ गई है। कुछ लोग घर छोड़कर सुरक्षित स्थानों की ओर पलायन कर रहे हैं, परंतु जिनके घर कटाव के मुहाने पर है अभी आस लगाए हैं कि शायद कटाव रुक जाए। ग्रामीणों ने कहा कि जल संसाधन विभाग ने कटाव निरोधी कार्य बंद कर दिया है। तिनटंगा दियारा के ग्रामीणों ने कहा कि विधायक और सांसद सिर्फ चुनाव के समय वोट मांगने आते हैं। ग्रामीणों ने कहा कि कटाव रोकने के लिए सांसद, विधायक, मंत्री और मुख्यमंत्री तक को आवेदन दे चुके हैं, लेकिन अब तक इस पर किसी ने पहल नहीं की है। भोला मंडल, गणपत मंडल, विनोद मंडल, राजकुमार ने कहा कि कटाव जारी रहा तो तिनटंगा का अस्तित्व ही खतरे में आ जाएगा।
bhagalpur के ज़ीरो माइल थाना क्षेत्र के ज्योति बिहार के समीप देर शाम माइनिंग ऑफिसर महेश सिंह के द्वारा ओवरलोडेड वाहन जांच करने के दौरान वाहन मालिक और स्थानीय लोगों के द्वारा माइनिंग अफसर के साथ मारपीट की घटना को अंजाम देते हुए ओवरलोडेड गाड़ी को भगा दिया गया। मारपीट की घटना में खनन विभाग के अधिकारी और उनका चालक घायल हो गया। घटना की सूचना मिलते ही ज़ीरो माइल थाना पुलिस एएसआई कुमुद कुमार सिंह के नेतृत्व में मौके पर पहुँची और मामले को सुलझाने का प्रयास किया, लेकिन आक्रोशित ग्रामीणों ने पुलिस की एक न मानी, जिसकी जानकारी मिलने पर ज़ीरो माइल थाना प्रभारी राजकुमार घटनास्थल पर पहुँचे और माइनिंग पदाधिकारी को आक्रोशित लोगों के चुंगल से छुड़ाकर थाना ले आई, जहाँ संबंधित मामले की लिखित आवेदन दी गई। वहीं थाना प्रभारी ने त्वरित इंजुरी दस्तावेज तैयार कर बेहतर इलाज के लिए दोनों को मायागंज अस्पताल भेज दिया। मामले को लेकर माइनिंग अफसर ने बताया कि बिहार माइनिंग नियमावली के तहत ओवरलोडिंग वाहनों की जांच के लिए क्षेत्र में निकले थे, जहां पर एक ओवरलोडिंग ट्रैक्टर चालक के द्वारा ओवरलोड खनिज पदार्थ की ढुलाई की जा रही थी, जिसके लिए वाहन को रोककर जांच करने के क्रम में ट्रैक्टर वाहन मालिक और उनके समर्थकों के द्वारा मारपीट की गई। अंधेरे का फायदा उठाते हुए ट्रैक्टर चालक खनिज पदार्थ लदे ट्रैक्टर को लेकर भागने में सफल रहा। जगदीशपुर पुलिस एवं बिहार उत्पाद विभाग ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए bhagalpur दुमका मुख्य मार्ग पर एक टाटा 207 मिनी ट्रक से भारी मात्रा में विदेशी शराब के साथ दो शराब तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। उत्पाद विभाग एवं जगदीशपुर पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि दुर्गा पूजा के अवसर पर इस मार्ग से शराब की बड़ी खेप गुजरने वाली है। सूचना के आधार पर जगदीशपुर थाना अध्यक्ष श्रीकांत चौहान के नेतृत्व में कृष्ण कुमार राय, विशेश्वर यादव, प्रशिक्षु दरोगा सुनील कुमार, मुकेश कुमार सहित जगदीशपुर पुलिस एवं उत्पाद विभाग एसआई श्याम सुंदर चौधरी, सिपाही अजीत कुमार, रमेश यादव, सेप गृहरक्षक टीम ने bhagalpur दुमका मुख्य मार्ग पर अंगारी मोड़ के निकट एक टाटा 207 मिनी ट्रक को रोककर तलाशी ली तो मिनी ट्रक से 60 बोरा चावल के अंदर छुपा कर रखा गया विभिन्न ब्रांड के 275 कार्टूनों में भरा लगभग चौरासी सौ बारह बोतल विदेशी शराब बरामद किया गया। साथ ही शराब तस्कर समस्तीपुर जिला के मुसरी घरारी थाना क्षेत्र के वार्ड नंबर दो गोहदा रूपौली निवासी रामजी सहनी के पुत्र राजेश सहनी तथा उसी थाना क्षेत्र के बखरी गांव निवासी जगदीशपुर पासवान के पुत्र विनय पासवान को गिरफ्तार किया गया तथा टाटा 207 मिनी ट्रक को भी जब्त कर लिया गया। यह शराब की खेप झारखंड से समस्तीपुर ले जाई जा रही थी। गिरफ्तार व्यक्ति को जेल भेज दिया गया है।